नमस्कार साथियों, welcome to PK Pharma Classes YouTube channel. मैं पुष्पेंद्र गुजर लादिया फार्मासिस्ट आप सभी का PK Pharma Classes YouTube channel पर स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे फार्मासिस्ट एमसीक्यू, जो कि आने वाली हर एक एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो जीपैट हो, नाइपर हो, ड्रग इंस्पेक्टर हो या फिर फार्मासिस्ट के एग्जाम हो। तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें और जो चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में हमने Instagram, Facebook, WhatsApp, Twitter and Telegram के लिंक दे रखे हैं, वहाँ आप हमें ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पे आपको टाइम टू टाइम इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। इसके अलावा अगर आपको किसी भी तरीके की वैकेंसी से संबंधित इन्फॉर्मेशन चाहिए तो PK vacancy hub YouTube channel को सब्सक्राइब कर सकते हो, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आइए बिना देरी स्टार्ट करते हैं आज की video.
The science which deal with the drug and their action on human body is called. तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए दे रखा है इसमें physio, option B pathology, option C pharmacology and option D microbiology. तो करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन सी फार्माकोलॉजी। ठीक है, फार्माकोलॉजी के अंदर हम करते हैं किसी ड्रग का और ह्यूमन बॉडी एक्शन का स्टडी करते हैं, तो वो यहाँ पे पूछा गया है। यहाँ पे हम मेनली बात करेंगे फार्मेसी के सभी क्वेश्चन जो कि जीरो लेवल से हायर लेवल तक के हैं उन सभी के बारे में। तो वीडियो को कंप्लीट जरूर देखना, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन है आपका the study of absorption, distribution, metabolism and excretion. तो एडीएमई किसके अंदर आता है? आप सभी को पता होगा, फार्माकोकाइनेटिक में आता है, डायनेमिक में, या फिर फार्मेसी, या फिर फार्माकोपिया। तो फार्माकोकाइनेटिक और फार्माकोडायनेमिक दो फार्माकोलॉजी के पार्ट है। एडीएमई का स्टडी हम करते हैं किसमें? फार्माकोकाइनेटिक में। तो इसका आंसर हो जाएगा option B pharmacokinetic. Next question number third की ओर बढ़ते हैं। थर्ड है the science which is concern with the study of mechanism of action of drug and pharmacological effect produce on human body is known as. तो जैसे हमने ऊपर देखा था एडीएमई, उसके बाद में ड्रग का जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है वो किसके अंदर स्टडी करते हैं, तो उसका हो जाएगा फार्माकोडायनेमिक। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा इसका फार्माकोडायनेमिक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the substance produce by और derived from living organism that are use to kill bacteria और prevent their multiplication is called. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी जो एंटीबायोटिक्स होता है उसका क्या यूज होता है, वो क्या काम करता है। तो आप सभी को पता होगा ये क्या करता है, मैं जो बैक्टीरिया होते हैं उनको क्या करता है, या तो किल करता है या फिर उनकी जो मल्टीप्लिकेशन यानी वो बढ़ने की जो क्षमता है उनकी, उनको क्या करता है, रोक देता है। तो वो क्या कहलाती है, वो एंटीबायोटिक्स कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन फिफ्थ देख रहे हैं, जैसे drugs are excreted from the body through. तो मेनली जो ड्रग होती है वो किस किस ऑर्गन के थ्रू हमारी बॉडी से बाहर होती है वो आपको यहाँ पे बताना है। Kidney, breast milk, या फिर सलाइवा, स्वेट या बाइल, इंटेस्टाइन या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा option D all of the above. यानी कुछ अलग-अलग तरीके की ड्रग हैं वो अलग-अलग रूट ऑफ एक्सक्रीशन से वहाँ पे एक्सक्रीट होते हैं हमारी बॉडी से। तो इसका answer all of the above हो जाएगा। ठीक है, next question, question number 6 है, which of the following is a source from obtaining drugs. तो ड्रग्स को ऑब्टेनिंग करने का जो सोर्स है मेनली वो क्या है? एनिमल, प्लांट, माइक्रो ऑर्गेनिज्म या फिर सिंथेटिक ऑर्गेनिज्म या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा option D all of the above. यानी प्लांट, एनिमल, माइक्रो ऑर्गेनिज्म या फिर सिंथेटिक तरीके से हम ड्रग का क्या करते हैं, ऑब्टेन करते हैं। तो इसका आंसर इस तरीके से ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा। इसके अलावा और भी हमने फार्मेसी से संबंधित pharma mcq डिस्कस करके हैं, टॉपिक वाइज भी हैं और वो भी आप जरूर देख के जाए आपके एग्जाम से पहले। तो क्वेश्चन नंबर 7 है आपका, rate of absorption of a drug is affected by. तो ड्रग का जो रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन है यानी हमारे शरीर के अंदर उसका एब्जॉर्ब होने की जो क्षमता है वो किससे अफेक्ट हो सकती है, यानी किससे चेंज हो सकती है, क्या वजह है वो। तो option A route of administration, solubility of a drug, site of administration या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा option D all of the above. अब ये कैसे हुआ? तो आप सभी को पता होगा जैसे कि जो ड्रग है उसके एडमिनिस्ट्रेशन से, उसकी सॉल्युबिलिटी से और उसकी कौन सी साइट से एडमिनिस्ट्रेशन कर रहे हैं, उन सबसे क्या ड्रग अफेक्ट करेगी उसके एब्जॉर्प्शन में। तो ये क्वेश्चन नंबर 7 हो गया आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है putting a drug in liquid form into a body cavity और body orifice is known as. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? यानी कोई बॉडी के अंदर कैविटी बना के किसी ड्रग को लिक्विड के फॉर्म में अगर हम इंजेक्ट कर रहे हैं या डाल रहे हैं तो उस प्रोसेस को क्या कहते हैं? इसका आंसर हो जाएगा option B instillation. Next question number है 9, application of drug to the skin usually by a friction is known as. तो उसे हम क्या कहेंगे? तो इसका आंसर हो जाएगा option D. Next question number 10 है nitroglycerin is administrate, administrated by which route. आप सभी को पता है एंजाइना पेक्टोरिस इन सब में यूज किया जाता है। तो इसका जो रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है वो क्या होता है वो आपको बताना है। तो आप सभी को पता होगा कि जो एंजाइना पेक्टोरिस की जो ड्रग होती है नाइट्रोग्लिसरीन, इसको हम जीभ के नीचे 5 मिनट के लिए रखते हैं, उससे हमारा इफेक्ट आता है। तो इसको सब लिंगुअल रूट से हम एडमिनिस्ट्रेशन करते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा option A sublingual. Next question है when the drug is introduced in the bone marrow the route is called. तो इसका आंसर हो जाएगा इंट्रामेड्यूलरी। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12 है when the medicine is administrated into the spinal cavity route is known as. तो स्पाइनल कैविटी के अंदर अगर कोई मेडिसिन हम एडमिनिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो उस रूट को हम क्या कहेंगे? इंट्राथीकल, इंट्राओसियस या इंट्रापेरिटोनियल या फिर इंट्राकार्डियल। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका option A intrathecal. Next question की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है test dose of penicillin is administered by which of the following route. तो पेनिसिलिन की जो टेस्ट डोज होती है उसको हम कौन से रूट के थ्रू एडमिनिस्ट्रेशन करते हैं? सबक्यूटेनियस, इंट्रावेनस, इंट्रामस्कुलर, फिर इंट्राडर्मल।
करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या है आप कमेंट्स में जरूर बताएं हमें। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी इंट्राडर्मल। ठीक है, तो डी आंसर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन है when a drug is administrated, when a drug is administrated through the layer of skin into areolar tissue, this is known as. तो कोई एरियोलर टिश्यू स्किन के अंदर जो होता है उसके अंदर अगर हम कोई ड्रग को एडमिनिस्ट्रेशन करते हैं तो उस रूट का क्या नाम हो जाएगा या उस रूट को क्या कहेंगे? तो इसका आंसर हो जाएगा option C subcutaneous. Subcutaneous route के अंदर हम क्या करते हैं, जैसे इंसुलिन इन सबको इंजेक्ट करते हैं तो वो सबक्यूटेनियस रूट हो जाता है। Next question 15, in order of administer a drug safely the nurse should be known to read which of the following fact in the drug order. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा option D all of the above, यानी name of the patient and name of drug. यानी कोई नर्सिंग स्टाफ है वो किसी ड्रग को किसी पेशेंट को किसी पेशेंट को एडमिनिस्ट्रेशन कर रही है तो ड्रग सेफ्टी के लिए क्या क्या ऑर्डर है वो आपको बताना है यहाँ पे। तो नेम पेशेंट का हो गया, नाम का नेम ऑफ ड्रग हो गया, dosage of the drug and route of administration, date and signature of physician. तो ये क्वेश्चन 15 है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन
फार्माकोडायनेमिक इंक्लूड्स। तो फार्माकोडायनेमिक के अंदर क्या क्या आता है वो आपको यहाँ पे पूछा गया है। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए दे रखा है drug elimination, option B drug excretion, या फिर option C drug absorption and option D दे रखा है आपका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा option D mechanism of action. Next question number second देखते हैं, which of the following is not pro drug. तो इनमें से कौन सी प्रो ड्रग नहीं है वो आपको यहाँ पे बताना है। Option A levodopa, option B enalapril, option C dipivefrine and option D amoxicillin. तो करेक्ट आंसर क्या होगा? आप अपना आंसर कमेंट्स में जरूर करें। जी हाँ, इसका आंसर हो जाएगा option D amoxicillin. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बायो अवेलेबिलिटी इज. तो बायो अवेलेबिलिटी क्या होता है वो आपको यहाँ पे पूछा गया है और ये क्वेश्चन बहुत सारी फार्मासिस्ट एग्जामों में पूछा गया है, कई बार हमने देखा हुआ है ये क्वेश्चन मेनली पूछा जाता है। तो इसका आंसर क्या होगा? Option A amount of drug that reach the systemic circulation, यानी ड्रग का कितना अमाउंट सिस्टमिक सर्कुलेशन के अंदर पहुंच चुका है वही क्या कहलाएगा, बायो अवेलेबिलिटी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा option A amount of drug that reach the systemic circulation. Next question देखते हैं, question number 4, usually healthy human volunteers are taken in. तो क्लिनिकल ट्रायल के लिए कोई हेल्दी ह्यूमन वॉलंटियर होता है उसको कौन से क्लिनिकल ट्रायल के फेज में हम यूज करते हैं? Option A phase first, option B phase second, option C phase third and option D phase third of clinical trial. तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा option A phase first. Next question है the drug which may inhibit
P four fifty for warfarin is which one of the following. तो कौन सी ड्रग है वो? Option A cimetidine, option B ethanol, option C rifampicin and option D procainamide. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सिमेटिडीन। इसी तरह के हमने और pharma mcq काफ़ी बना रखे हैं, उनके प्ले लिस्ट में आप जाके चेक कर सकते हो, वो आपके हर एक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है all of the following drug are teratogenic except. तो सभी टेराटोजेनिक ड्रग है किसी एक को छोड़ के, वो कौन सी है? टेराटोजेनिक आप सभी को पता होगा क्या होती है, ये फीटल में एबनॉर्मलिटी पैदा कर देती हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? अल्कोहल, फिनाटोइन, वारफेरिन या फिर मेटाक्लोप्रामाइड। तो correct answer is option D metoclopramide. अब आपको कमेंट्स में बताना कि ये मेटाक्लोप्रामाइड किसके लिए यूज करते हैं। Next question number seven, S L E like reaction is caused by. तो एस एल ई रिएक्शन किसके द्वारा उत्पन्न होती है वो आपको यहाँ पे बताना है। तो इसका आंसर क्या होगा? Option A hydralazine, option B rifampicin, option C paracetamol या फिर फ्यूरोसेमाइड। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन ए हाइड्रालाजीन। अब आपको कमेंट्स में बताना है कि इस ये जो हाइड्रालाजीन ड्रग है ये कौन सी कैटेगरी की ड्रग है और इसका यूज क्या-क्या रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is excreted in saliva. तो सलाइवा के अंदर इनमें से कौन सी ड्रग है जो कि एक्सक्रीटेड होती है? टेट्रासाइक्लिन, एम्पिसिलिन, लिथियम या फिर क्लोरफेनिकोल। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी लिथियम। अब आपको पता होगा लिथियम किसके लिए यूज करते हैं, तो आप कमेंट्स बॉक्स में वो जरूर बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number nine, a new born baby was born with phocomelia, it results due to which drug taken by mother during pregnancy. एक बच्चा है नया जिसको फेकोमेलिया है और वो उसने, उसकी मदर ने कौन सी मेडिसिन ले ली जिसकी वजह से ये हुआ है, यानी टेराटोजेनिक ड्रग है कौन सी है वो। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा?